Hello student, welcome back to the channel that is Exam Adda, one stop solution for all the exam related information. Dear student, हम बात कर रहे हैं अभी neet के एग्जाम की। neet 2022 का रिजल्ट आ चुका है, आपकी कट ऑफ आ चुकी है, counselling सेशन बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है। तो आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको क्या मिलेंगे, रैंक, हायर रैंक्स में एमबीबीएस होगा, बीडीएस होगा, आई डिपार्टमेंट्स होंगे। बट कुछ बच्चों के जो मार्क्स कम हैं बट वो फिर भी मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, तो ऑप्शंस बहुत सारे हैं। यस डियर स्टूडेंट्स, ऑप्शन अभी भी बहुत सारे हैं। अगर आप ड्रॉप नहीं करना चाहते हैं, still you want to go in medical और health care sector other than doing MBBS या बीडीएस, इवन अगर आयुष के डॉक्टर भी नहीं बनना चाहते हैं तो भी क्या, देखिए डॉक्टर के बाद एक हॉस्पिटल में कौन इंपॉर्टेंट रहता है? nurse. यस, nurse जो होता है, nursing स्टाफ जो होता है, डॉक्टर के जस्ट बराबर साथ साथ में चलता है, पेशेंट्स की उसी तरह से केयर करता है जिस तरह से डॉक्टर। तो काइंड ऑफ आप ले सकते हैं कि अगर आप डॉक्टर नहीं तो nursing डिपार्टमेंट में भी जा सकते हैं, आप bsc nursing कर सकते हैं। यस डियर स्टूडेंट, bsc nursing एक बहुत अच्छा करियर स्कोप है। अगर आप बहुत, देखिए काइंड ऑफ अगर हम एप्टीट्यूड की बात करें, अगर आपके अंदर बहुत सारी सहनशीलता है, आपका बहुत केयरिंग नेचर है और आप लोगों की केयर चाहते हैं other than being a health sector, तो bsc nursing आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर हम बात करें what are the aptitude, what are the qualities a nursing student should have, या जो एस्पायरिंग bsc nursing करना चाहते हैं कैंडिडेट्स, उनके लिए क्या होनी चाहिए, that is first of all respect, that is respect and kindness and fairness to everyone. क्योंकि आप देखिए आप किनको ट्रीट करने वाले हैं, पेशेंट्स को जो दुखी होंगे, इस टाइम वीक होंगे, राइट, उन सबको आपने इक्वालिटी से देखना है, उन सबको इंडिविजुअली ट्रीट करना है, उन सब के लिए देखना है कि किस तरह से वो पेशेंट दवाई के साथ साथ उसको सिंपथी मिले, एम्पथी मिले, फीलिंग्स, उसको इमोशंस के साथ भी ट्रीट करना होता है। ये कौन करता है, ये सारी केयरिंग कौन देता है? nursing डिपार्टमेंट ही तो देता है। तो राइट, डॉक्टर आएंगे, वो दवाई दे के जाएंगे, मेडिकल सलाह दे के जाएंगे, बट उस पेशेंट की जो केयर करनी है, उसको दवाई समय पे देनी है, वो सारी केयर आप nursing डिपार्टमेंट ही करता है। That is why it is saying time management very important in nursing, because time management क्यों, किस समय पे दवाई देनी है, किस समय पे पेशेंट को आगे ट्रीटमेंट के लिए फर्दर लेके जाना है, उसको आप बताना है कि आपका इंजेक्शन का टाइम हो गया, कब फिजियोथेरेपी का टाइम हो गया, किस समय पे उनकी ड्रेसिंग चेंज करनी, ये सब कौन nursing डिपार्टमेंट करते हैं, राइट। उसके बाद स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स। कभी कभार पेशेंट होते हैं वो इस सिचुएशन में नहीं हो पाते कि अपनी वो फीलिंग जो उनको पेन हो रहा है बता पाएँ, बट जो नर्सेज होती है जो दिन रात उनके साथ केयर कर रहे हैं, उन्हें पता है कि ये अभी पेशेंट जो है इसको ये करना है, ये, ये कहना चाह रहा है, मे बी उसको यहाँ लेफ्ट साइड पेन हो रहा है बट वो बोल नहीं पा रहा है, बट बिकॉज आप nursing पढ़ रहे हैं, आपने वो पूरी फिजियोलॉजी एनाटमी आपको भी पढ़ाई जाती है जो एमबीबीएस को पढ़ाई जाती है, राइट। तो पेशेंट टू डॉक्टर के बीच में जो कम्युनिकेशन गैप होता है कौन करता है?
आपकी nursing डिपार्टमेंट ही करता है। तो it is not not just a care giver, it is also act as a bridge between the patient and the doctor. Doctor ने क्या बोला है, डॉक्टर ने क्या ट्रीटमेंट प्रिस्क्राइब किया है, वो नर्सेज पेशेंट को बताते हैं। पेशेंट को क्या फील हो रहा है, क्योंकि दिन रात उनके साथ nursing डिपार्टमेंट रह रहा है, पेशेंट की हालत क्या इंप्रूवमेंट होगी, वो रिपोर्टिंग उनकी जो उनको और क्या चीज़ की ज़रूरत है, वो सारा जो ब्रिज है वो डॉक्टर को कौन बताता है, नर्सेज बताती हैं। तो कहने के लिए bsc nursing एक बहुत ही अच्छा होलसम पैकेज है जो लोग हेल्थ केयर में जाना चाहते हैं, जो दवाई प्रिस्क्रिप्शन के अलावा केयरिंग, एम्पैथी, ये सारी चीज़ें जो आप सोसाइटी में देना चाहते हैं, आप कुछ अच्छा करना चाहते हो, bsc nursing को ऑप्ट कर सकते हैं। इसके अलावा bsc nursing जब एक्चुअली आप जाते हैं तो आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या-क्या उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एडमिशन कैसे होता है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। देखिए bsc nursing मतलब कि हम ट्वेल्थ पास करने के बाद एक प्रॉपर रेगुलर ग्रेजुएशन कोर्स करने जा रहे हैं। मतलब कि जो अगर bsc nursing है, it is a proper regular graduation course, तो उसमें आपको ट्वेल्थ पास करी होनी चाहिए और विद व्हाट, आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के साथ 50% आपके मार्क्स आने चाहिए ट्वेल्थ में, और आपने बायो ली होनी चाहिए क्योंकि आप मेडिकल फील्ड में जा रहे हैं तो आपने मेडिकल के लिए बायो तो लेना ही पड़ता है, राइट। फिर एडमिशन कैसे होता है, तो डियर स्टूडेंट एडमिशन जो होता है अभी राइट नाउ क्या है कि अब मोस्टली जो एडमिशन प्रोसेस है वो neet के मार्क्स पे होता है, इसीलिए तो neet 2022 का जो रिजल्ट आया है, counselling सेशन स्टार्ट होने वाले हैं, वहीं पे आपकी bsc nursing की भी counselling स्टार्ट होगी। तो आप जो neet का जो स्कोर है बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। तो मतलब अगर आप neet प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये मत सोचिए कि मुझे एमबीबीएस या बीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, मैं nursing के लिए भी साइड बाय साइड प्रिपेयर कर रहा हूँ, क्योंकि यही neet का स्कोर आपको nursing कॉलेज में भी एडमिशन दिलाता है। तो most of the nursing colleges now accepting these NEET score, but कुछ कॉलेजेस हैं जो अपने खुद के एग्जाम कंडक्ट कराते हैं या फिर neet स्कोर को एज अ क्वालिफाई स्कोर लेके उसके ऊपर अपने फर्दर इंटरव्यूज या अपने एग्जाम्स कंडक्ट कराते हैं। तो neet का स्कोर यूजुअली जो है यहाँ पे रहता है, राइट right? उसके बाद जैसे इंस्टीट्यूट, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज लाइक वो अपना अलग से एग्जाम भी कराते हैं, लाइक योर एम्स हो गया, आपके मिलिट्री nursing सर्विसेज हो गई, लाइक ये बहुत ही एक्साइटिंग फील्ड है, I want to talk you about. इसके लिए एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो हम बनाएंगे Exam Adda पे, आप ज़रूर देखिएगा। मिलिट्री nursing सर्विसेज में जो इंडियन आर्मी में आप nursing के एज अ कैडेट जा सकते हैं, राइट। आप एक nursing स्टाफ आर्मी को सर्व कर सकते हैं और प्रॉपर यूनिफॉर्म मिलती है, वो फील बहुत अच्छी रहती है। being a nursing student आप वहाँ पे nursing, आप bsc nursing आपको सिखाई जाती है, फिर आर्मी में ही आपको जॉब मिलती है, तो it is very very interesting field, हम ज़रूर इस पे बात करेंगे। तो उनका क्या प्रोसेस रहता है वो सारे भी हम उस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए बात करते हैं ड्यूरेशन की। तो bsc nursing है 4 साल का कोर्स है, right. It is a 4 year graduation course और फीस इसकी डिपेंड करता है आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है या प्राइवेट। तो if you are going from a government college तो आपको 10,000 तक की फीस में आपका कोर्स हो जाता है और अगर प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिलता है तो 5 लाख तक की फीस भी जा सकती है। This is all depending upon आपको किस कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है। चलिए बात करते हैं nursing तो हम कैसे करें, कौन-कौन से टॉप मोस्ट कॉलेजेस हैं। तो let's talk about top 5 nursing colleges in India, right. AIIMS, AIIMS सबसे बड़ा college for a medical graduate. किसी को भी अगर मेडिकल करना हो और एमबीबीएस वालों का सपना है अगर एम्स, तो वही bsc nursing वालों का भी सपना होता है एम्स। ये नंबर 1 कॉलेज है। और आपका लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, यहाँ की भी nursing की जो पढ़ाई होती है BSc nursing, very good infrastructure है, एजुकेशन है, स्टाफ है और बहुत अच्छी प्लेसमेंट एंड रैंकिंग होती है। Where Lady Hardinge medical college in Delhi. और जामिया हमदर्द, देखिए जामिया तो मेडिकल फील्ड में एक अलग ही अपना प्लेस लेता है। जामिया यूनिवर्सिटी जो है वहाँ का जो जामिया हमदर्द मेडिकल विंग्स में जो nursing है वो भी बहुत अच्छी कराई जाती है और एंट्रेंस यहाँ पे neet के एग्ज़ाम के थ्रू ही होता है। तो राइट, तो जामिया भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। और आपके सीएमसी वेलोर हो गया और जैसे कि BHU, like these were the colleges used to conduct their own exams before, but जब से neet आया है तो most of them have started, specially central universities and government colleges, उन्होंने neet के स्कोर पर ही आपको bsc nursing का एंट्रेंस देना शुरू कर दिया है। तो और, और एक और यूनिवर्सिटी है आपकी लखनऊ में, that is King George Medical University. तो ये होलसम यूनिवर्सिटी इसको बोल सकते हैं। ओवरऑल इसके सारे मेडिकल कोर्सेज बहुत अच्छे हैं। अगर हम top ranking of India NIRF 2022 में देखते हैं तो यहाँ का मेडिकल में एमबीबीएस का भी इस कॉलेज में नाम आता है, इसमें बीडीएस में भी अच्छा रहता है, pharmacy and in fact BSc nursing भी यहाँ पे बहुत अच्छा होता है। तो डियर स्टूडेंट, bsc nursing से related these were the top colleges, top information we got for you. इसके अलावा कोई और भी इंफॉर्मेशन क्वेरी होगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे Exam Adda पे। Stay tuned.